नंद घेरा आनंद भयो, जय हो नंदलाल की, व्रज में आनंद भयो, जय हो नंदलाल की। ऐसे नारे के साथ जो त्यौहार मनाया जाता है वो है जन्माष्टमी। तो आइए आज हम जन्माष्टमी त्यौहार का निबंध देखें। प्रस्तावना। जन्माष्टमी पर्व को भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। यह पर्व पूरी दुनिया में पूर्ण आस्था एवं श्रद्धा के साथ मनाया जाता है। जन्माष्टमी को भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में बसे भारतीय भी पूरी आस्था व उल्लास से साथ मनाते हैं। श्री कृष्ण युगों युगों से हमारी आस्था के केंद्र रहे हैं। वह कभी यशोदा मैया के लाल होते हैं तो कभी व्रज के नटखट कान्हा। जन्माष्टमी को अन्य कई नामों से भी जाना जाता है, जैसे कृष्णाष्टमी, गोकुलाष्टमी, अष्टमी रोहिणी, श्री कृष्ण जयंती, श्री जयंती आदि। भगवान श्री कृष्ण हिंदू धर्म के भगवान थे। उन्होंने धरती पर मानव रूप में जन्म लिया था, जिससे वे मानव जीवन को बचा सके और मानव के दुखों को दूर कर सके। जन्माष्टमी कब और क्यों मनाई जाती है? भगवान श्री कृष्ण का जन्म आज से 5200 वर्ष पूर्व हुआ था। भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव का दिन बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। जन्माष्टमी पर्व भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है, जो रक्षाबंधन के बाद भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। श्री कृष्ण देवकी और वसुदेव के आठवें पुत्र थे। मथुरा नगरी का राजा कंस था, जो कि बहुत ही अत्याचारी था। उसके अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे थे। एक समय आकाशवाणी हुई कि उसकी बहन देवकी का आठवां पुत्र उसका वध करेगा। यह सुनकर कंस ने अपनी बहन देवकी को उसके पति वसुदेव के साथ काल कोठरी में डाल दिया। कंस ने देवकी के कृष्ण से पहले के सात बच्चों को मार डाला। जब देवकी ने श्री कृष्ण को जन्म दिया, तब भगवान विष्णु ने वसुदेव को आदेश दिया कि वे श्री कृष्ण को गोकुल में यशोदा माता और नंद बाबा के पास पहुंचा आए, जहां वह अपने मामा कंस से सुरक्षित हो सकेगा। श्री कृष्ण का पालन पोषण यशोदा माता और नंद बाबा की देखरेख में हुआ। उनके जन्म की खुशी में तभी से प्रतिवर्ष जन्माष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। विश्व भर में कृष्ण जन्माष्टमी की धूम।
यह त्यौहार पूरे भारत में मनाया जाता है। इसके अलावा बांग्लादेश के ढाकेश्वर मंदिर, कराची के श्री स्वामीनारायण मंदिर, नेपाल, अमेरिका, इंडोनेशिया समेत अन्य कई देशों में इस्कॉन मंदिर के माध्यम से विभिन्न तरह से मनाया जाता है। बांग्लादेश में राष्ट्रीय उत्सव के रूप में मनाया जाता है तथा इस दिवस पर राष्ट्रीय छुट्टी दी जाती है। जन्माष्टमी दो दिन क्यों मनाई जाती है? ऐसा माना जाता है नक्षत्रों के चाल के वजह के शैव संप्रदाय इसे एक दिन मनाते हैं तथा वैष्णव संप्रदाय दूसरे दिन पूजा अर्चना उपवास करते हैं। कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत यह भारत के विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न तरह से मनाया जाता है। इस उत्सव पर ज़्यादातर लोग पूरा दिन व्रत रखकर पूजा के लिए घरों में बाल कृष्ण की प्रतिमा पालने में रखते हैं। पूरा दिन भजन कीर्तन करते तथा इस मौसम में उपलब्ध सभी प्रकार के फल और सात्विक व्यंजन से भगवान को भोग लगाकर रात्रि के बारह बजे पूजा अर्चना करते हैं। तैयारियाँ। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन मंदिरों को खास तौर पर सजाया जाता है। जन्माष्टमी पर पूरे दिन व्रत का विधान है। जन्माष्टमी पर सभी बारह बजे तक व्रत रखते हैं। इस दिन मंदिरों में झांकियाँ सजाई जाती है और भगवान श्री कृष्ण को झूला झुलाया जाता है और रासलीला का आयोजन होता है। श्री कृष्ण जन्माष्टमी की विशेष पूजा सामग्री का महत्व। पूजा हेतु सभी प्रकार के फलाहार, दूध, मक्खन, दही, पंचामृत, धनिया मेवे की पंजीरी, विभिन्न प्रकार के हलवे, अक्षत, चंदन, रोली, गंगाजल, तुलसी दल, मिश्री तथा अन्य भोग सामग्री से भगवान का भोग लगाया जाता है। खीरा और चना का पूजा में विशेष महत्व है। ऐसी मान्यता है कि जन्माष्टमी के व्रत का विधि पूर्वक पूजन करने से मनुष्य मोक्ष प्राप्त कर वैकुंठ धाम जाता है। दही हांडी प्रतियोगिता। जन्माष्टमी के दिन देश में अनेक जगह दही हांडी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। दही हांडी प्रतियोगिता में सभी जगह के बाल गोविंदा भाग लेते हैं। साथ में छाछ, दही आदि से भरी एक मटकी रस्सी की सहायता से आसमान में लटका दी जाती है और बाल गोविंदाओं द्वारा मटकी फोड़ने का प्रयास किया जाता है। दही हांडी प्रतियोगिता में विजेता टीम को इनाम दिया जाता है।
मथुरा और वृंदावन कृष्ण जन्मोत्सव। वैसे तो जन्माष्टमी का त्यौहार विश्व भर में मनाया जाता है, पर मथुरा और वृंदावन में प्रमुख रूप से मनाया जाता है क्योंकि ये कृष्ण की धरती है। यह कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर रासलीला का आयोजन किया जाता है। देश विदेश के लोग इस रासलीला के सुंदर अनुभव का आनंद उठाते हैं। देश के अन्य मंदिरों में कृष्ण जन्मोत्सव। देश के सभी मंदिरों को फूलों तथा अन्य सजावट की सामग्री की सहायता से कुछ दिन पहले से सजाना प्रारंभ कर दिया जाता है। मंदिरों में कृष्ण जीवन से जुड़े विभिन्न घटनाओं को झांकी का रूप दिया जाता है। इस अवसर पर भजन कीर्तन के साथ नाटक तथा नृत्य भी आयोजित किए जाते हैं। इसके साथ ही राज्य पुलिस या सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी किए जाते हैं, जिससे उत्सव में कोई समस्या उत्पन्न ना हो सके। उपसंहार। जन्माष्टमी का पर्व आनंद, उल्लास और भक्ति भाव से मनाए और श्री कृष्ण के बताए हुए मार्ग पर चले, यानी कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, यानी कर्म कर फल की आशा छोड़ दे।